देवों के देव महादेव की महीमा भी अफरम पार होती है इस दुनिया में महादेव की हजारों की संख्या में भक्त आपको देखने के लिए मिल जाएंगे मानता है जो भी सच्चे मन से भूलेनात की आराधना या पूजा करता है तो उसके सभी कलेश भगवान दूर कर देते हैं इनकी संपूर लीलाओं का जिक्र आप वेद पुराणों में भी पढ़ सकते हैं वहीं जोते शास्तर के मुताविक इस वार ऐसा सैयोग बना हुआ है जिसमें महाकाल की आखों में ये तीन राशियां हमेशा हमेशा के लिए बस चुकी हैं अब महाकाल इन तीन राशी के कुंडली में काफी जादा परिवर्तन करने वाले हैं इनकी किसमत अब बुलंदियों को छोती हुई नजर आएगी बोलेनात की किरपास इनके घर परिवार में मांगले करे होंगे इन राशी वालों की कुंडली में सब तरहे की दुख अब समाप्त हो जाएंगे वहीं घर में शुक शांती बनी रहेगी कोई बड़ी खुश ख़वरी भी मिल सकती है आप अपने कारोबार में काफी जादा तरक्की करेंगे जिन्दगी में काफी कुछ इनके अब अलग होगा पिछले कुछ दिनों से चरिया रही परेशानिया भी इनकी हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी जो कुछ इनोंने अब तक सोच रखा था उसमें भी इनको विशेश लाव होने के प्रवल योग दिखाई पड़ रही है वहीं आपको ये भी बता दे महाकाल के आशिरवार से अगर आप विवापार कारोबार या कोई भी नौकरी करते हैं उसमें भी आपको विशेश यूग दिखता हुआ बन रहा है साथ ही आपका कल्यान होना अब लगभकते है जिन्दगी का हल लमह आपका आसानी के साथ गुजरेगा और आपको मन चाहा फल भी मिलेगा तो आईए जानते हैं और नज़र डालते हैं कौनसी है वो तीन राश्या वो राश्या है धनू, कन्या और मकर राशी नेक्स्ट नाइन भक्ती सागर से आकाश की रिपोर्ट